स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो आईटीआई का रिजल्ट आ गया था, रिजल्ट में बहुत सारी गड़बड़ी थी। कई बच्चों के पुराने रिजल्ट शो हो रहे हैं, कई बच्चों का जीरो नंबर शो हो रहा है, कई का माइनस वन शो हो रहा है, कई का जीरो शो हो रहा है, किसी किसी के क्या हैं जो ओल्ड रिजल्ट थे, जो पहले का बैक आया हुआ था वही शो हो रहा है। तो आप सभी का एक ही क्वेश्चन बार बार हर कमेंट में रहता था कि सर ये रिजल्ट कब सही होंगे, कब सही होंगे। तो हमारे पास भी इतनी ही जानकारी होती थी कि हम यही कह पाएँ कि हाँ ये जल्दी ही अपडेट हो जाएगा, जल्दी ही अपडेट हो जाएगा। ऐसा पिछली बार जब रिजल्ट आया था तब भी ऐसा ही हुआ था, बहुत से बच्चों के जीरो नंबर थे, बहुत बहुत से बच्चों का दे रहा था सीबीटी मार्क्स not uploaded, बहुत से बच्चों के माइनस वन नंबर थे जबकि वो एग्ज़ाम में प्रेजेंट थे उसके बाद भी। तो पिछली बार जो हुआ था वो लगभग एक हफ्ते के अंदर सही कर लिया गया था, क्योंकि सभी आईटीआई से डेटा मांगा गया था और वो डेटा मिलने के बाद उस पर उसको वेरीफाई करके दोबारा जो रिज़ल्ट अपडेट हुआ था, जारी हुआ था, वो रिज़ल्ट आपका सही होके आ गया था। तो अभी भी आप भी जब रिज़ल्ट चेक कर रहे होंगे, अगर आपका जीरो नंबर आ रहा है या आप एबसेंट दिख रहे हैं या आपका माइनस वन आ रहा है, आप प्रेजेंट थे उसके बाद भी, या आपका अगर पुराना रिजल्ट ही शो कर रहा है, तो आपके लिए एक न्यूज़ ये है कि जो डायरेक्टर, स्टेट डायरेक्टर से बात हुई है आई टी आईज़ की और सबकी, तो उन्होंने ये कहा है कि आपके जो एग्ज़ाम चलने वाले हैं, अभी तेरह तारीख से एग्ज़ाम है ड्राइंग का, हॉल टिकट जनरेशन प्रोसेस अभी चल रहा था, एलिजिबिलिटी क्रिएशन प्रोसेस चल रहा था इसी पोर्टल पे, क्योंकि सब कुछ N C B T M I S portal से ही हो रहा है। तो वो सारा प्रोसेस होने में क्या है, सारी टीम अभी उसी में बिजी है। तो जो आपके एग्ज़ाम चलने वाले हैं वो चलने वाले हैं तेरह से सत्रह तक। तो सत्रह के बाद ऐसी बात हुई कि सत्रह के बाद जो है रिज़ल्ट पे काम होगा, सभी आईटीआई से रिपोर्ट मांगी जाएगी कि आपके यहाँ जितने भी बच्चों के zero number, minus one number हैं, इस तरह का जिस भी आईटीआई का रिज़ल्ट है वो हमको यहाँ पे एक मेल करें, एक बच्चों की लिस्ट मेल करें। उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, आप सभी का जो रिजल्ट है वो पोर्टल पे फिर से अपडेट होगा। इस तरह से आपने बहुत बच्चों का रिजल्ट देखा, जैसे इनको देखिए ट्रेड थ्योरी में फेल हैं, ऐसे हम आपको और रिजल्ट दिखा दें जो उसमें यहाँ आप देख सकते हैं, इनका देखिए तीनों सब्जेक्ट में जीरो है। तो ऐसे जिनके भी रिजल्ट हैं वो आप अपने आईटीआई से कांटेक्ट में रहिए, आप अपने आईटीआई से एक बार कांटेक्ट कर लीजिए। वहाँ पे जो डीजीटी हेल्प डेस्क है वहाँ पे आप कंप्लेन भी रेज करवा दीजिए, जैसा बताया गया था डीजीटी हेल्प डेस्क में आप कंप्लेन रेज करवा दीजिए। अगर आपका दूसरा आप काम ये कर सकते हैं कि आ, वेट करिए सत्रह तारीख के बाद, जैसा कहा गया सत्रह तक पेपर ख़त्म होगा। सत्रह से आप ये मानकर चलिए कि बीस या इक्कीस तारीख तक जो है आपका ये रिज़ल्ट अपडेट होने की संभावना है। ऐसा नहीं सत्रह के बाद अट्ठारह को ही आपका रिज़ल्ट अपडेट होकर आपको मिल जाएगा। बीस इक्कीस तारीख तक या यूँ मान लीजिए आप बाईस दिसंबर तक हो सकता है कि आपका जो पोर्टल पे जिनके भी ओल्ड रिजल्ट्स हो रहे हैं, जिनका भी पुराना रिजल्ट हो रहा है, उसके बाद नया कुछ नहीं अपडेट हुआ, वो जो है वो अपडेट होने स्टार्ट हो जाएंगे, या यूँ कह लीजिए आप अपडेट हो जाएंगे। क्योंकि बहुत से बच्चों के रिजल्ट आए तो बहुत से जिनका जैसे दो हज़ार उन्नीस इक्कीस था उनकी एलिजिबिलिटी क्रिएट भी करनी थी। तो उनमें क्या हुआ, जो सेकेंड ईयर का रिजल्ट था, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट ईयर का जो रिजल्ट था उसको जारी किया गया, वो लगभग जारी हो गया सभी का। बाकी रिजल्ट्स में क्या हुई, थोड़ी एरर आ गई है पोर्टल पे, किसी का जीरो है, किसी का माइनस वन है, किसी का एबसेंट दिखा रहा है या किसी का पुराना रिजल्ट ही दिखा रहा है, नया अभी कुछ भी अपडेट नहीं हुआ है। तो आप लोग पैनिक मत होइए, आप लोग अपने आईटीआई से कांटेक्ट कर लीजिए। कैसे कंप्लेन करवानी वो भी हम आपको दिखा देते हैं। इसी N C V T M I S portal पे कंप्लेन टूल में आप जाएंगे तो कंप्लेन टूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आईटीआई क्या कर सकता है, डीजीटी सर्विस डेस्क है, यहाँ पे आईटीआई अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकता है। लॉगिन के बाद उसमें कंप्लेन रेज करने का ऑप्शन आएगा, उस कंप्लेन के थ्रू क्या कर सकते हैं, आपका रोल नंबर आपके बिहाफ में या अपने पूरे एक लिस्ट, रोल नंबर की लिस्ट के बिहाफ में कंप्लेन रेज कर सकते हैं कि इतने बच्चों के हमारे यहाँ जीरो मार्क्स या माइनस वन या पुराने रिजल्ट शो हो रहे हैं। तो डीजीटी इस पर ज़रूर रिस्पॉन्ड करेगी। और अगर यही पोर्टल ट्रेनीज़ के लिए भी खुल जाता तो बहुत अच्छा होता कि एक ट्रेनी इंडिविजुअल अपनी कंप्लेन यहाँ से कर पाता। आईटीआई लॉगिन का जो इसमें एक प्रोसीजर है वो अगर हट जाए, बाईपास हो जाए, ट्रेनी डायरेक्ट भी कर पाए कंप्लेन, तो ट्रेनी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के कंप्लेन कर सकता है एटलीस्ट। तो ये चीज़ एक अपडेट आपको देनी थी, तो आप लोग पैनिक मत होइए, एग्जाम हो जाने दीजिए, क्योंकि इसमें भी eligibility creation, practical and drawing के एडमिट कार्ड जनरेशन, इन सब प्रोसेस में टीम लगी हुई है। इसके बाद बीस तक आपके रिजल्ट जो पुराने हैं वो अपडेट हो सकते हैं, जिनका भी फेल दिखा रहा है वो रिजल्ट अपडेट हो सकता है। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। चैनल पे बहुत से वीडियो, वहाँ से आप अपनी स्टडी कीजिए सेकेंड ईयर की पढ़ाई की। यहाँ चैनल पे आप देखेंगे तो आपको वीडियो, वीडियो में आके देखेंगे लेटेस्ट आपको वीडियोज़ मिल जाएंगे। साथ ही प्लेलिस्ट में आप आएंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड की स्टडी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यहाँ से आप लोग अपनी स्टडी जारी रखिए और रिजल्ट आपका आएगा, ज़रूर आएगा, सभी का रिजल्ट सही होकर आएगा, उसके लिए आप लोग पैनिक मत होइए। बीस या बाईस तारीख तक आपके सभी के रिजल्ट अपडेट हो जाएंगे और इसी चैनल पे हम उसकी भी अपडेट दे देंगे जैसे उसका कोई और नोटिस आता है फर्दर। तो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस नहीं होगी। Thank you.